क्या आप Pregnant हैं या फिर Pregnant होने की इच्छा रखते हैं? तो ये वीडियो आज का आप लोग के लिए ही है। अगर आप एक हेल्दी बेबी चाहते हैं या एक बहुत ही स्वस्थ बच्चा चाहते हैं तो ये वीडियोस आपके लिए ही है। उसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि हम अपनी एक अच्छी डाइट फॉलो करें इन नौ महीनों में और हम अपनी बॉडी को खूब सारा पानी पी करके हाइड्रेटेड रखें। तो दोस्तों, आज का ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ उन्हीं महिलाओं के लिए है जो ये pregnancy की इच्छा रखती हैं या जो करंट में Pregnant हैं। तो दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं कौन से वो Superfoods हैं जो हमारी pregnancy में हमें हेल्दी बना के रखेंगे। नंबर एक पे आता है मिल्क। जी हाँ दोस्तों, दूध एक बहुत ही ज़्यादा कैल्शियम का स्रोत है जिसमें बहुत ही ज़्यादा कैल्शियम होता है जो कि आपकी नौ महीने में आपकी हड्डियों को चुस्त और तंदुरुस्त रखेगा। तो एक गिलास दूध आप ज़रूर पिएं अपनी पूरी pregnancy में। डेयरी के प्रोडक्ट्स हमारी पूरी pregnancy में हमारी बॉडी को बहुत ही ज़्यादा कैल्शियम से भरपूर रखते हैं। सेकेंड नंबर पे आ जाता है पनीर। जी हाँ दोस्तों, पनीर भी आपके बॉडी में बहुत सारा कैल्शियम देता है। अगर आप पनीर को कच्चा खा सकते हैं तो कच्चा खाइए, अदरवाइज़ किसी भी वेजिटेबल के साथ आप इसे आराम से पूरी pregnancy खा सकते हैं। दूध और पनीर खाने से हमारे बच्चे का वजन भी बहुत अच्छा होता है। नंबर तीन पे आता है दही। दही दोस्तों आपको pregnancy में ज़रूर एक कटोरी डेली खाना चाहिए। दही खाने से क्या होता है कि जो हमारी, हम जो मेडिसिन पूरी pregnancy लेते हैं वो हमारी बॉडी में बहुत अच्छी तरह से घुल जाती हैं और जिसके साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं ना वो बहुत ही कम हो जाते हैं। हमें पूरी pregnancy एक कटोरी दही ज़रूर खानी चाहिए। चौथे नंबर पे आ जाता है coconut water यानी कि नारियल पानी। ये हमारी बॉडी का जो ब्लड प्रेशर है उसको पूरा कंट्रोल रखने में बहुत ही ज़्यादा मदद करता है और हमारे, हमारी स्किन के लिए प्लस हमारी बच्चे की स्किन के लिए, दोनों के लिए ये बहुत ही अच्छा होता है। अगर आप चाहें तो आप कच्चा नारियल भी उपयोग में ले सकती हैं। दोस्तों पांचवें नंबर पे आता है सोया बड़ी। दोस्तों सोया बड़ी एक बहुत ही ज़्यादा Superfood माना गया है फॉर pregnancy में, क्योंकि इसमें बहुत ही ज़्यादा मात्रा में प्रोटीन होता है जो कि आपके तकरीबन पाँच ग्लास दूध के बराबर होता है। तो इसे pregnancy में डेली आप ज़रूर चार से पाँच या दस क्वांटिटी में ज़रूर लें। दोस्तों नंबर छः पे आ जाते हैं बादाम, आलमंड्स। दोस्तों इसमें बहुत ही ज़्यादा फाइबर होता है जो कि हमारे बच्चे के दिमागी रूप से उसको विकसित करने में या उसके दिमाग को बहुत ही ज़्यादा विकास करने में मदद करता है। तो आप डेली रात में भिगोया हुआ बादाम चार से पाँच पीस ज़रूर खाएं। तो दोस्तों नंबर सात पे आ जाता है वॉलनट्स या फिर हम इसे अखरोट भी कहते हैं। ये हमारे बच्चे को विकास करने में, उसकी हड्डियों को मजबूत रखने में और प्लस हमारी हड्डियों को मजबूत रखने में बहुत ही ज़्यादा मददगार होता है। तो आप इसे भी तीन से चार पीसेस में रात में भिगो करके सुबह ज़रूर लें।
तो चलिए दोस्तों देखते हैं नंबर आठ पे हमारा है पालक या स्पेनिश। दोस्तों ये हमारे बॉडी को बहुत ही ज़्यादा आयरन देता है, इससे हमारी बॉडी में बहुत सारा ब्लड जनरेट होता है, जो कि हमें पूरी pregnancy हमें बहुत ही ज़्यादा सपोर्ट करता है। और अगर हम बात करें तो डॉक्टर्स की तो हमें फ़र्स्ट मंथ से ही वो फॉलिक एसिड देना शुरू कर देती हैं और वो पालक में भरपूर मात्रा में पाया जाता है। तो पालक को या तो आप किसी सब्ज़ी के रूप में ले सकते हैं या फिर आप परोठे के साथ भी ले सकते हैं। पालक हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फॉर pregnancy में। दोस्तों pregnancy में नंबर नौ पे आता है अनार या प्रोमिग्रेनेट। दोस्तों हमारे पूरी pregnancy में सारी औरतों की एक शिकायत होती है कॉन्स्टिपेशन की, कि उनका पेट नहीं साफ़ होता। तो ये अनार है, आप अनार एक डेली खाएँ तो ये आपका पेट पूरी pregnancy में बहुत ही स्मूथ रहेगा और मोशन होने में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। और ये साथ ही साथ आपकी बॉडी में जो ब्लड का सर्कुलेशन है वो भी बहुत अच्छा रखेगा और आपका जो भी बीपी है वो भी कंट्रोल रखेगा। तो दोस्तों आप एक अनार ज़रूर लें। नंबर दस पे आता है एप्पल, यानी कि सेब। दोस्तों सेब में बहुत ही ज़्यादा मात्रा में फाइबर होता है। इसे एक डेली लेने से हमारी बॉडी की जो हड्डियाँ हैं या फिर हमारी जो मांसपेशियाँ हैं उसमें एक संकुचन बना रहता है और वो पूरी pregnancy हमारी बॉडी को जो भी पेन्स वगैरह होते हैं ना उसको कंट्रोल करने में बहुत ही ज़्यादा मदद करता है। नंबर ग्यारह पे आ जाते हैं अंडे या एग्स। दोस्तों आपको एग का जो येलो वाला पार्ट है उसको निकाल के खाना है, सिर्फ वाइट पार्ट को, क्योंकि एग का जो येलो पार्ट होता है ना उसमें बहुत ही ज़्यादा फैट होता है। तो ये pregnancy में डॉक्टर्स भी इसको अवॉइड करने के लिए बोलते हैं कि आप येलो पार्ट को निकाल करके वाइट पार्ट खाएँ, क्योंकि येलो पार्ट बहुत ही ज़्यादा फैटी होता है। दोस्तों नंबर बारह पे आ जाता है फ़िश। फ़िश एक सी फ़ूड है। ये हमारी बॉडी को आयरन, पोटेशियम, कैल्शियम और इस तरह के कई सारे विटामिन से भरपूर होती है। तो आप अपनी pregnancy में फ़िश ज़रूर अपने खाने में वीकली बेसिस पे या मंथली बेसिस पे ऐड करें। दोस्तों मैं उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो शायद आपके ज़रूर किसी न किसी काम आया होगा। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ आप एक लाइक बटन ज़रूर प्रेस करें। दोस्तों अगर आपकी जानकारी में कुछ ऐसी महिलाएँ हैं जिनको इस वीडियो की ज़रूरत है या जिनको इन जानकारी की आवश्यकता है तो मेरे वीडियो को शेयर करके व्हाट्सएप या फेसबुक के माध्यम से या इंस्टाग्राम के माध्यम से आप उन महिलाओं तक ज़रूर पहुँचाएँ। दोस्तों मिलते हैं जल्दी ही एक नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें कि बहुत सारी जानकारियाँ मैं आपके लिए ऐसे ही लेकर के आती रहूँगी। तो दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय।